30 दिन 30 videos, ये एक चैलेंज है दोस्तों जो आपको कोई नहीं देता। ये चैलेंज आप खुद अपने आप को देते हो, बट इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट है, कुछ अच्छे हैं और कुछ ख़राब है जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि भाई 30 days challenge होता क्या है। अगर आपका एक YouTube चैनल है तो आप अपने चैनल पर 3 दिन या फिर 4 दिन में एक वीडियो अपलोड करते होंगे, तो भाई आप एक चैलेंज एक्सेप्ट करते हो कि भाई मैं 30 दिन में 30 videos अपलोड करूँगा। जब ये चैलेंज आप एक्सेप्ट कर लेते हो तो भाई आपको हर दिन एक वीडियो अपलोड करना पड़ेगा, चाहे आपको कुछ भी हो जाए, चाहे बुखार आए या फिर कोई फंक्शन हो या फिर कुछ भी प्रॉब्लम आ जाए, बट आपको हर दिन एक वीडियो अपलोड करना पड़ेगा। तो ये चैलेंज किसको एक्सेप्ट करना चाहिए और किसको एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि भाई 30 डेज़ और 30 videos ये जो चैलेंज है ये किसको एक्सेप्ट करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि अगर आपका एक नया चैनल है, आपने चैनल बनाया है, 2-3 महीने हो गया है, तो भाई आप ये चैनल को एक्सेप्ट कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों आपको YouTube के बारे में कुछ भी नॉलेज नहीं होती है। अगर आप ये चैलेंज एक्सेप्ट कर लेते हो तो भी आपको हर दिन एक वीडियो अपलोड करना पड़ता है, जिससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। आपका जो बात करने का तरीका है वो उसमें आप इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं, अपनी वीडियो एडिटिंग में इम्प्रूवमेंट ला सकते हो, अपने जो कंटेंट है उसमें इम्प्रूवमेंट ला सकते हो। मतलब हर दिन जो भी आप वीडियो अपलोड करेंगे उसमें आप कुछ ना कुछ सीखने को आपको मिलता है, जिससे आपका जो एक्सपीरियंस है वो आप इम्प्रूवमेंट कर सकते हो हर दिन। बट ये जो चैलेंज है ये किसको एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए, अब इसके बारे में बता देता हूँ। देखिए, अगर आपका एक पुराना चैनल है, एक साल हो गया फिर, या आप बहुत ज़्यादा वीडियोस अपलोड कर चुके हैं, 100 या फिर 200 वीडियोस अपलोड कर चुके हैं, तो भाई ये चैलेंज अगर आप एक्सेप्ट करते हो तो आपको हर दिन एक वीडियो अपलोड करना पड़ेगा, चाहे भाई कुछ भी हो जाए, कुछ भी बुखार आ जाए, कुछ भी फंक्शन आ जाए, फिर घर में कोई प्रॉब्लम आ जाए, तब भी आपको हर दिन एक वीडियो अपलोड करना पड़ेगा। अब उसके चक्कर में भाई आप क्या करते हो, भाई Daily Ek Video अपलोड करने के चक्कर में आप कुछ भी अपलोड कर देते हो भाई, जिससे कि भाई आपका चैनल पर बैड इफेक्ट पड़ता है, जिससे जो आपकी चैनल की जो रीच है वो डाउन जाती है। मान लीजिए आप Daily Videos Upload कर रहे हैं, बट कुछ दिन के बाद आपको कंटेंट नहीं मिलता, तो आप सोचते हैं कि भाई कल एक अलग टाइप का कंटेंट अपलोड कर देता हूँ। तो भाई अगर आप वो कंटेंट को अगर आप अपलोड कर देते हो, सपोज़ मान लीजिए अगर वो वीडियो वायरल जाता है, तो भाई उसी टाइप की ऑडियंस आपके पास आ जाती है। तो भाई आप दूसरे दिन दूसरा कंटेंट अपलोड करेंगे तो भाई वो ऑडियंस आपके इस वीडियो को नहीं देखेंगी। तो भाई अगर आपके पास टाइम नहीं है भाई Daily Ek Video बनाने का, तो वीडियो मत बनाओ, एक दिन गैप लो। जैसा कि मैं अपने वीडियोस बनाता हूँ, एक दिन वीडियो अपलोड करता हूँ, दूसरे दिन गैप देता हूँ और तीसरे दिन वीडियो अपलोड करता हूँ, मतलब 2 दिन बाद। तो ऐसे में आपके पास टाइम बच जाता है और आप अच्छे से अच्छे कंटेंट को फाइंड कर पाते हो और अच्छी एडिटिंग कर सकते हो, अच्छी स्क्रिप्टिंग कर सकते हो।
तो इसमें आपको टाइम मिलता है भाई, तो आप अच्छे अच्छे कंटेंट अपने सब्सक्राइबर को प्रोवाइड कर सकते हो। अगर आपके पास टाइम बिल्कुल भी नहीं है तो भाई आप 30 days challenge एक्सेप्ट मत करो। अगर आपके पास न्यू क्रिएटर्स है या फिर आपके अगर आपके पास भाई टाइम बहुत बचे हुआ है तो भी आप जो 30 डेज़ का चैलेंज है वो एक्सेप्ट कर सकते हो। और एक्सपेरिमेंट के लिए आप देख सकते हैं कि भाई आपके 30 दिन में जो आप 30 वीडियोस अपलोड कर रहे हैं उसमें आपको कितना बेनिफिट हो रहा है। तो ये आप सिर्फ एक्सपेरिमेंट के लिए आप ये चेक कर सकते हो। बोलने का मतलब ये है कि आप 30 डेज़ का चैलेंज एक्सेप्ट कर सकते हो अगर आपके पास टाइम हो, या फिर अगर आप एक न्यू यूट्यूब क्रिएटर हो तो भी आप 30 days challenge एक्सेप्ट कर सकते हो। बट अगर आपके पास टाइम बिल्कुल भी नहीं है तो भाई ऐसे में आप ये चैलेंज को एक्सेप्ट मत करो, जैसा आप काम कर रहे थे वैसा काम करते जाओ। तो इस छोटे से वीडियो में आपको कुछ समझाने की कोशिश किया है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते कुछ इस तरह के अगले वीडियो में। Bye bye.